हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही यूज़फुल वीडियो शेयर करने वाली हूँ। हर घर में एलुमिनियम फॉयल होता है और इसे अक्सर सिर्फ खाना पैक करने में ही इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसका इस्तेमाल करके हम अपने घर के कई कामों को आसान बना सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि इस foil पेपर को हम कहाँ-कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। टीवी का रिमोट हो या फिर एसी का रिमोट हो, कई बार ऐसा होता है कि जब हम रिमोट का बटन प्रेस करते हैं तो वो रिमोट काम नहीं करता। ना तो हम चैनल चेंज कर सकते हैं, ना ही एसी का मोड चेंज कर सकते हैं, और घर में नई सेल भी नहीं होती कि हम उसको चेंज कर लें और रिमोट को चला लें। तो इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है जिससे रिमोट दोबारा काम करने लगेगा। तो इसके लिए आपको सिर्फ एल्यूमिनियम फॉयल चाहिए। तो थोड़ा सा foil पेपर लेकर उसको इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टुकड़े एल्यूमिनियम फॉयल के लिए हैं, उनको इस तरीके से फोल्ड करके छोटा सा बना लिया है। और फिर रिमोट को खोलकर हम इसकी बैटरी निकालकर एल्यूमिनियम फॉयल प्लेस करेंगे और दोबारा से बैटरी लगा देंगे। तो ऐसे दोनों बैटरी निकाल कर लगाएंगे। तो इस तरह से रिमोट दोबारा से काम करने लगेगा। अगली बार जब आपका रिमोट काम करना बंद कर दे तो आप इस ट्रिक को ज़रूर आजमा कर देखें। आजकल हर कोई बालों में कलर या मेहंदी लगाता है, लेकिन अगर आपकी स्पेक्स लगी है और आप स्पेक्स को मेहंदी के दौरान उतार देते हैं ताकि इसकी कमानी कलर से ख़राब ना हो, तो आज से आपको ऐनक उतारने की ज़रूरत नहीं। मेहंदी लगाने के टाइम भी आप ऐनक लगा सकते हैं। इसका बहुत ही आसान सा सोल्यूशन है। इस तरह से थोड़ा सा एल्यूमिनियम फॉयल लेंगे और उसको ऐनक की कमानी के ऊपर हम लपेट देंगे। तो कमानी को इस तरह से रैप कर देंगे foil पेपर से, जिससे कि कमानी के ऊपर मेहंदी या कलर का कोई भी असर नहीं होगा और आपकी ऐनक ख़राब नहीं होगी। और साथ ही आपको मेहंदी या कलर लगाने के दौरान ऐनक उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने काम कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आपको टीवी देखना है या कोई बुक पढ़नी है तो आप अपना काम कर सकते हैं। तो इस आसान से ट्रिक से हम अपनी ऐनक को गंदा होने से बचा सकते हैं। जब भी हम बनाना घर में लेकर आते हैं तो वो बहुत जल्दी काले पड़ने लगते हैं। बनाना को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए और काला होने से बचाने के लिए हमें बनाना के स्टेम के ऊपर foil पेपर को रैप कर देना है। तो इससे बनाना ज़्यादा देर तक फ्रेश रहेंगे और काले नहीं पड़ेंगे।
खाना पैक करने के अलावा एल्यूमिनियम फॉयल से हम चांदी की चीज़ों को भी साफ़ कर सकते हैं। चांदी की चीज़ें बिल्कुल नई जैसी हो जाती हैं, जैसे अभी मार्केट से ख़रीदी हूँ। अगर आपने ये ट्रिक कभी नहीं ट्राई किया तो एक बार ट्राई ज़रूर करके देखें, बहुत ही आसान तरीका है। एल्यूमिनियम फॉयल लेंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। अब एक पैन में पानी गर्म होने देंगे और गर्म पानी में हम एल्युमिनियम फॉयल जो हमने फोल्ड किया था उसे रख देंगे और एल्युमिनियम फॉयल के ऊपर हम एक चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और एक चम्मच ही हम साधारण नमक जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं वो डाल देंगे। और फिर जो भी चांदी की चीज़ें हमें साफ़ करनी है उसे एल्युमिनियम फॉयल के ऊपर रख देंगे और फिर दो से तीन मिनट तक हम इसे बॉईल होने देंगे। तो सारी मैल अपने आप निकल जाएगी, आपको कुछ भी रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल नई जैसी हो जाएंगी चांदी की चीज़ें। तो तकरीबन पाँच मिनट हम इसे बॉईल होने देंगे। इसी तरह से आप देखेंगे कि सारी मैल निकलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से एल्युमिनियम फॉयल का यूज़ करके आप चांदी की चीज़ों को बिल्कुल नया जैसा बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैल निकलनी स्टार्ट हो गई है। पाँच मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और फिर इस पानी में से हम चांदी की चीज़ को निकाल लेंगे और साफ़ पानी से धो लेंगे। तो इस तरह से एल्युमिनियम फॉयल से हम चांदी की चीज़ों को साफ़ कर सकते हैं। घर में पेंट का काम चल रहा हो तो दरवाजे के हैंडल को हम एल्युमिनियम फॉयल से रैप करके पेंट से बचा सकते हैं। एल्युमिनियम फॉयल का एक और बहुत बढ़िया यूज़ हम किचन में कर सकते हैं। किचन में कई बार हमें फ़नल की ज़रूरत पड़ती है। किसी तंग मुंह वाली बोतल में अगर हमें कुछ डालना होता है तो उसे बाहर गिरने से बचाने के लिए हमें फ़नल की ज़रूरत पड़ती है और कई बार फ़नल नहीं होती तो एल्युमिनियम फॉयल से हम फ़नल बना सकते हैं। तो इस तरह से हम अपने काम को आसान बना सकते हैं। जब भी कैंची काम करना बंद कर दे या कपड़ा अच्छे से ना काटे तो आप उसे घर में ही तेज कर सकते हैं। तो इसके लिए एल्युमिनियम फॉयल को फोल्ड कर लेंगे और फिर कैंची से इसे आठ से दस बार काटेंगे तो इससे कैंची दोबारा से शार्प हो जाएगी। तो इस तरह से हम घर के कामों को एल्युमिनियम फॉयल से बहुत आसान बना सकते हैं। तो इस काम के लिए आप पुराना यूज्ड एल्युमिनियम फॉयल भी ले सकते हैं, उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आठ से दस बार काटने से ही कैंची फिर से काम करने लगेगी।
जब हम कपड़े प्रेस करते हैं तो कई बार कपड़े प्रेस के साथ चिपकने लगते हैं, तो इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है। तो सबसे पहले हम प्रेस का प्लग लगाएंगे और प्रेस को गर्म कर लेंगे। प्रेस गर्म करने के बाद प्लग को निकाल देंगे। foil पेपर लेंगे, उसको या तो फोल्ड कर लें या फिर उसकी बॉल सी बना लें और फिर हम इसे प्रेस पर रब करेंगे। तो ऐसा हम एक मिनट के लिए करेंगे। तो सारी प्रेस पे हम रब कर देंगे। तो ये काम ध्यान से करें क्योंकि प्रेस काफ़ी गर्म है। तो इस तरह से हम एक मिनट के लिए एलुमिनियम फॉयल को प्रेस के ऊपर रब करेंगे। तो इस तरीके से प्रेस कपड़ों पर चिपकनी बंद हो जाएगी। एलुमिनियम फॉयल के यूज़ के ये टिप्स और ट्रिक्स आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपने इनमें से पहले कौन सा ट्राई किया हुआ है या फिर आप इसके अलावा कोई और जानते हैं तो भी आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।